आज की इस वीडियो में फेसबुक से आप कैसे पैसा कमा सकते हैं उसका पूरा गणित समझाने वाला हूं। अगर 2024 में आप फेसबुक पर कंटेंट डालकर पैसा कमाना चाहते हैं तो ये वीडियो आप कंप्लीट देखिएगा, क्योंकि इसमें मैं आपको बारीकी से एक एक चीज समझाऊंगा, कौन कौन से तरीके हैं फेसबुक पे आप क्या क्या कर सकते हो और कितना पैसा आपको मिलने वाला है। तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि ऐसे वीडियोस आपको यहाँ पे मिलते रहते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि भाई फेसबुक पे आप जो पैसे कमा सकते हैं वो कौन कौन से प्लेटफॉर्म पे कमा सकते हैं। अब आप कहोगे फेसबुक ही तो प्लेटफॉर्म है, फेसबुक प्लेटफॉर्म है, बट फेसबुक के ऊपर भी आप 3 प्लेटफॉर्म से पैसा कमा सकते हैं। एक है आपका फेसबुक का प्रोफाइल, दूसरा है आपका फेसबुक का पेज और तीसरा है आपका फेसबुक का ग्रुप। अब देखिए इन तीनों से आप पैसा कमा सकते हैं और तीनों से पैसा कमाने के अलग अलग तरीके भी है। जैसे अगर पेज और प्रोफाइल की बात करें तो उनमें कुछ तरीके सिमिलर हैं, लेकिन ग्रुप का जो तरीका है वो थोड़ा सा अलग है। तो सबसे पहले हम फेसबुक पेज और फेसबुक जो प्रोफाइल है उससे पैसा कमाने के तरीके आपको बता देते हैं, जो कि बहुत सारे हैं। देखिए फेसबुक जो प्रोफाइल है उसको आपको अपना प्रोफेशनल मोड के अंदर जो है कन्वर्ट करना पड़ेगा, उसके बाद उस पर आपके फॉलोअर बनते चले जाएंगे। सेम ऐसे ही अगर आप प्रोफाइल पे काम नहीं करना चाहते तो आप किसी भी नेम से अपने फेसबुक का एक पेज क्रिएट कर सकते हैं। अब आपने ये दोनों चीजें कर ली। अब यहां पे आप पैसा कैसे कमाएंगे? पैसा कमाएंगे आप इन पर वीडियोस अपलोड करके। वैसे चाहे तो आप अपनी इमेज, फोटो वगैरह भी अपलोड कर सकते हैं, बट उससे आप ज्यादा पैसा नहीं कमाएंगे, पैसा कमाएंगे वीडियोस को अपलोड करके। अब ये वीडियोस को अपलोड करके पैसे कमाने का तरीका क्या है? तो एक तरीका तो है फेसबुक का मोनेटाइजेशन प्रोग्राम, जिसको हम पार्टनर प्रोग्राम बोलते हैं, और इसके अलावा और भी तरीके, उस पर भी बात करेंगे। सबसे पहले मोनेटाइजेशन प्रोग्राम की बात कर लेते हैं। तो देखिए चाहे आपकी प्रोफाइल हो उस पर आप काम करो, चाहे आपका पेज हो उस पर आप काम करो, आपको यहाँ पे अपने फेसबुक को मोनेटाइज कराने के लिए कुछ क्राइटेरिया कंप्लीट करना पड़ता है। क्राइटेरिया यह है कि आपके भाई साहब सबसे पहली जो कमाई है वो हो जाती है 500 फॉलोअर पे ही स्टार्ट हो जाती है। अगर आपके 500 फॉलोअर हो जाते हैं तो यहां पे आप जो भी वीडियोस कंटेंट डाल रहे हैं वहां पे आपको एक स्टार का फीचर मिल जाएगा। अब ये स्टार का फीचर कैसे काम करता है? जैसे भाई साहब YouTube में एक सुपर चैट वगैरह काम करता है, सुपर thanks काम करता है, वैसे ही स्टार काम करता है। यानी कि ऑडियंस आपकी जो वीडियोस देखती है उनको अगर आपकी वीडियोस पसंद आती है तो स्टार के बहाने वो आपको कुछ पैसा दे सकते हैं। तो इस तरीके से स्टार से आप पैसा कमा सकते हैं। इसके बाद आता है प्योर जो मोनेटाइजेशन है उसका क्राइटेरिया। उस क्राइटेरिया को कंप्लीट करने के लिए आपका चाहे प्रोफाइल हो या पेज हो, आपको 5000 फॉलोअर कंप्लीट करने पड़ेंगे और 60,000 मिनट का जो है वॉच टाइम आपके वीडियोस पर होना चाहिए, और ये लास्ट 2 मंथ के अंदर ही होना चाहिए। अगर ये कंप्लीट हो जाता है तो फिर आपके पेज को मोनेटाइज कर दिया जाता है।
अब बात आएगी कि भैया मोनेटाइज कर देंगे, ये जो मिनट का वॉच टाइम है ये वगैरह कैसे होगा। तो सिंपल सा फंडा है कि आप जो वीडियोस डालोगे लोग आपकी वीडियोस को देखेंगे। आपकी वीडियोस 3 मिनट से ज्यादा टाइम की होनी चाहिए, चाहे आप प्रोफाइल पे डालो चाहे पेज पे डालो, उन पर 60,000 मिनट का जो वॉच टाइम है ना, लग तो बहुत बड़ा रहा है कि यार 2 महीने में हो जाएगा, लेकिन मैं कह रहा हूं बहुत ईजी हो जाता है अगर आपको फेसबुक पर कंटेंट बनाना आता है तो। मतलब आपको पता है कि फेसबुक पे कौन सा कंटेंट ज्यादा देखा जाता है, तो भैया फेसबुक पर जो वायरलिटी के चांस होते हैं वो ज्यादा होते हैं, ज्यादा व्यूज आते हैं, तो ये क्राइटेरिया तुरंत ही कंप्लीट हो जाता है। अगर हमारे technical yogi पेज की बात करूं तो मैंने एक ही दिन में 25 वीडियो शेड्यूल करके छोड़ दी, 15 दिन बाद मैं देखता हूं तो भैया सब कुछ कंप्लीट हो गया और पेज भी मोनेटाइज हो गया। तो इस तरीके से आपका पेज मोनेटाइज हो जाएगा। पेज मोनेटाइज करने के बाद आपको जो भी व्यूज वगैरह मिलते हैं उनमें ऐड आते हैं, जिसको हम इन स्ट्रीम एड्स बोलते हैं। उस पर क्या होगा कि भाई साहब आपको जो है पैसे बनने लग जाएंगे। जब वो $100 हो जाएंगे तो आप उनको अकाउंट में ले सकते हैं। इसके लिए आपको बैंक का सेटअप करना पड़ेगा, जिस पर मैंने ऑलरेडी प्रॉपर वीडियो बना रखा है कि बैंक को सेटअप कैसे करते हैं। तो ये हो गया फेसबुक प्रोफाइल को या फेसबुक के पेज को मोनेटाइज करके पैसा कमाना। इसके अलावा यहाँ पे क्या होता है, जैसे हम रील्स बनाते हैं, यूट्यूब पे शॉर्ट्स बनाते हैं, ऐसे ही फेसबुक रील्स भी होती है। तो एक और फीचर है एड्स ऑन रील्स, लेकिन ये फीचर हर किसी को नहीं मिलता, ये इनवाइट ओनली है। अगर आप फेसबुक पे बहुत सारी रील्स जो है अपलोड करते हो तो कई बार फेसबुक आपको इनवाइट करता है एड्स ऑन रील के लिए, यानी आपकी जो रील होती है उन पर भी ऐड आते हैं और उससे भी जो है आप पैसे कमा सकते हैं। और फेसबुक का एक और भी फीचर है बोनसेस प्रोग्राम। फेसबुक कई बार बोनस प्रोग्राम भी लेके आता रहता है, कभी रील्स पे बोनस देगा, कभी किसी पे बोनस देगा। अगर वो बोनस प्रोग्राम है वो भी एक इनवाइट ओनली की तरह काम करता है, अगर वो आपके पे आ जाता है तो उससे भी आप जो है पैसा कमा सकते हैं। तो एड्स ऑन रील और बोनस प्रोग्राम तो एक एक्सटर्नल तरीके है पैसा कमाने के, बट फेसबुक मोनेटाइज होने के बाद आप डायरेक्ट पैसा कमा सकते हैं। लेकिन एक चीज का हमेशा ध्यान रखें, फेसबुक प्रोफाइल पे जो आप कंटेंट डालते हैं या फिर फेसबुक पेज पर जो कंटेंट डालते हैं यानी वीडियोस डालते हैं, वो आपकी ओरिजिनल वीडियो ही होनी चाहिए, क्योंकि यहां पे अगर आप दूसरों की कॉपी करके कंटेंट बनाएंगे तो ज्यादातर केसेज में आपको अनओरिजिनल कंटेंट की प्रॉब्लम आएगी। सेम ऐसे ही जैसे यूट्यूब पे रीयूज कंटेंट की प्रॉब्लम आती है, ऐसे ही फेसबुक पे अनओरिजिनल कंटेंट की प्रॉब्लम आती है और फिर आप पैसा नहीं कमा सकते। यानी एक चीज सिंपल हो गई, फेसबुक हो यूट्यूब हो, आप ओरिजिनल कंटेंट डालेंगे तभी पैसा कमा पाएंगे। तो ये तो वो तरीके हो गए। अब इसके बाहर भी बहुत सारे तरीके जिनसे आप पैसा कमा सकते हैं। जैसे एक है स्पॉन्सरशिप। हालांकि फेसबुक पर स्पॉन्सरशिप कम मिलती है, बट हाँ मिलती जरूर है। कोई भी ब्रांड आपके पास आता है और वो अपना जो प्रोडक्ट है उसका प्रमोशन करवाना चाहता है, इसके बदले में वो आपको पैसे देगा और वो स्पॉन्सरशिप से पैसा भी आप कमा सकते हैं। इस कंडीशन में चाहे आपका पेज मोनेटाइज हो या ना हो, बस आपके पास ऑडियंस होनी चाहिए, स्पॉन्सरशिप आपको मिल जाती है। अब यहां पे एक चीज मैं और बता देता हूं कि वीडियो दो तरीके की होती है। एक वीडियो तो वो होती है आप रिकॉर्ड करते हैं और भाई साहब डाल देते हैं फेसबुक पेज पर या प्रोफाइल पर, और एक होता है लाइव स्ट्रीम, आप फेसबुक पर लाइव भी कर सकते हैं और लाइव के अंदर भी अगर ऐड आएंगे तो उससे भी आपको पैसा मिलेगा अगर आपका पेज मोनेटाइज है तो।
इसके अलावा फेसबुक पर एक ऑप्शन होता है सब्सक्रिप्शन का। अगर YouTube को आप अच्छे से जानते हैं, भली भांति जानते हैं, तो YouTube पे जो मेंबरशिप का ऑप्शन होता है, जैसे मेरी वीडियो के नीचे आपको YouTube पर ज्वाइन का बटन दिख रहा होगा, इसको ज्वाइन करने के लिए पैसे लगते हैं। वैसे फेसबुक पर भी एक सब्सक्रिप्शन होता है, यानी फेसबुक पर जो आपकी ऑडियंस है वो आपको कुछ पैसा देके सब्सक्रिप्शन को बाय कर सकते हैं और वहां से भी जो है आप पैसा कमा सकते हैं। इसके अलावा आपका पेज मोनेटाइज है तब तो ये पैसे कमाने के तरीके मैंने बता दिए, लेकिन अगर आपका पेज मोनेटाइज है या नहीं है इससे फर्क नहीं पड़ेगा, फिर भी आप पैसा कमा पाएंगे। जैसे पहला तो मैंने स्पॉन्सरशिप बताया, दूसरा आप किसी पर्सन के जो पेज है किसी और का, उसको भी आप प्रमोट कर सकते हैं अपने पेज पर और उससे भी आप कुछ पैसा चार्ज कर सकते हैं। अगर आपकी खुद की कोई शॉप है या खुद का कोई बिजनेस है तो अपने प्रोडक्ट से रिलेटेड वीडियोस बना के अपने बिजनेस को भी बढ़ा सकते हैं, इससे भी इनडायरेक्टली आप जो है पैसा यहाँ पे कमा सकते हैं। इसके अलावा फेसबुक पर कंटेंट बना के अमेजन, फ्लिपकार्ट या कैश करो के थ्रू आप एफिलिएट मार्केटिंग भी कर सकते हैं और प्रोडक्ट अगर कोई खरीदता है आपके लिंक से तो वहां भी आपको एफिलिएट के रूप में कुछ कमीशन मिलेगा और उससे भी आप पैसा कमा सकते हैं। ये जो पैसे कमाने के तरीके मैंने रिसेंटली आपको बताए, इनमें आपका पेज मोनेटाइज है या नहीं है उससे फर्क नहीं पड़ेगा, बस इन स्ट्रीम एड और लाइव एड्स उससे पैसा कमाने के लिए आपके पेज को मोनेटाइज होना बहुत जरूरी है। फेसबुक पर एक और भी फीचर है जिसको हम कहते हैं फेसबुक एक्शन बटन, इससे भी आप पैसे कमा सकते हैं, लेकिन ये भी एक इनडायरेक्टली आपकी अर्निंग होगी। इसमें आप क्या कर सकते हैं, एक्शन बटन का मतलब एक कॉल टू एक्शन होता है, यानी आप किसी की वेबसाइट को प्रमोट कर रहे हैं, आप किसी के प्लेटफॉर्म को प्रमोट कर रहे हैं, आप किसी की कोई भी ऐप को प्रमोट कर रहे हैं, तो उसमें क्या है, कॉल टू एक्शन होता है, यानी कि वहां पे आप लिंक लगा सकते हैं और वो जो आपका ऑडियंस उस पर क्लिक करेगा तो उसके प्लेटफॉर्म पे रिडायरेक्ट हो जाएगा जिसने आपको पैसा दिया है। उसकी ऐप हो सकती है, उसकी वेबसाइट हो सकती है, कुछ भी प्लेटफॉर्म हो सकता है, तो इससे भी आप इनडायरेक्टली पैसा कमा सकते हैं। फेसबुक प्रोफाइल से और पेज से पैसा कमाने के जितने भी तरीके थे मैंने आपको बता दिए। इसके अलावा अगर आप दिमाग लगाएंगे तो और भी तरीके पैसे कमाने के इजाद कर सकते हैं। अब बात करते हैं फेसबुक ग्रुप से हम पैसा कैसे कमाएं। तो देखिए फेसबुक ग्रुप का मतलब ऐसे है जैसे आप व्हाट्सएप पे ग्रुप बनाते हैं, टेलीग्राम पे ग्रुप बनाते हैं, ऐसे आप फेसबुक पर भी ग्रुप बना सकते हैं, यानी बहुत सारे फेसबुक के अकाउंट एक ग्रुप के अंदर आ जाते हैं। ग्रुप की भी एक थीम होती है कि आपकी जो ग्रुप है वो किस कैटेगरी का है। अब इस पर कोई वीडियो वगैरह या कोई इन स्ट्रीम एड्स वगैरह से तो आप डायरेक्ट पैसा नहीं कमा सकते, बट आप इनडायरेक्टली बहुत सारा रेवेन्यू जनरेट कर सकते हैं और लोग कर भी रहे हैं। जैसे मान लो आपका एक ग्रुप है, उसमें 10,000 मेंबर है, तो इसका मतलब ये हुआ कि 10,000 लोग आपके साथ एक साथ जुड़े हुए हैं। इस कंडीशन में क्या है कि आप स्पॉन्सरशिप ले सकते हैं और उससे आप चार्ज कर सकते हैं। स्पॉन्सरशिप कई तरीके की हो सकती है, जैसे कोई अपनी ऐप को प्रमोट करवा सकता है आपके ग्रुप में, उससे आप पैसा ले लीजिए। कोई अपना कोई दूसरा उसका ग्रुप है उसको प्रमोट करवा सकता है, उससे पैसा ले लीजिए। फेसबुक पेज को प्रमोट कर सकते हैं, किसी की वेबसाइट को कर सकते हैं, किसी का कोई बिजनेस है उसको प्रमोट कर सकते हैं। इवन आप खुद का कोई बिजनेस है, खुद की कोई शॉप है, खुद का कोई ब्रांड है, उसको भी प्रमोट करके अपना प्रोडक्ट को सेल करके भी पैसा निकाल सकते हैं।
इसके अलावा आप लाइव स्ट्रीम पे जा सकते हैं, लाइव स्ट्रीम पे जाकर भी आप कोई प्रोडक्ट को प्रमोट करके वहां से भी जो है सेल आउट करके पैसा बना सकते हैं। आप यहाँ पे वेबिनार कर सकते हैं, उससे भी आप जो है पैसा निकाल सकते हैं। अपने ऑनलाइन कोर्सेज भी आप ग्रुप में सेल कर सकते हैं, ई बुक सेल कर सकते हैं, आप जो चाहे इसमें वो कर सकते हैं क्योंकि आपके पास एक ऑडियंस है। इवन आप चाहें तो बहुत सारे ऐसे एनजीओज भी हैं जिन्होंने ग्रुप बना रखा है और वहां पे वो डोनेशन भी लेते हैं। अब डोनेशन लेना एक कमाई का जरिया तो नहीं है, लेकिन अगर आप एनजीओ के लिए कोई फंड इकट्ठा करना चाहते हैं तो आप ग्रुप के माध्यम से कर सकते हैं। कुल मिला के अगर ग्रुप से पैसा कमाने की बात करूं तो इसकी कोई संभावना ही नहीं है। आप जितना ज्यादा दिमाग लगाएंगे कि मेरे पास एक ऑडियंस है, सपोज 10,000 ग्रुप मेंबर है, 10,000 लोग आपके साथ हैं, तो आप इनको चाहे जो सर्विस चाहे जो प्रोडक्ट दे सकते हैं, सेल कर सकते हैं और पैसा बना सकते हैं। तो फेसबुक से पैसा कमाने का ये एक तरीका है। तो अगर आप वीडियो कंटेंट क्रिएटर है, आप वीडियोस बनाना पसंद करते हैं तो आप प्रोफाइल या फेसबुक पेज पर काम करिए, अपने प्रोफाइल पेज को मोनेटाइज करा के पैसा कमाइए। इसके अलावा जो तरीके बताए उनसे भी पैसा कमाइए। लेकिन अगर आप वीडियो कंटेंट नहीं बनाना चाहते तो आप फेसबुक ग्रुप बनाइए, उसकी एक थीम रखिए, उसमें कुछ पोस्ट डालिए और ग्रुप को थोड़ा सा ग्रो करिए और वहां से पैसा कमाने के तरीकों की तो कोई भाई साहब कमी नहीं है, आप चाहे जितने तरीकों से पैसा कमा सकते हैं। बाकी आपके दिमाग में भी बहुत सारे तरीके अब आ गए होंगे क्योंकि हर किसी का दिमाग काम करता है कि हम फेसबुक से और कैसे कैसे तरीकों से पैसा निकाल सकते हैं। तो अगर आपके दिमाग में भी कुछ और तरीके हैं तो कमेंट सेक्शन में लिखिए ताकि सभी लोगों की हेल्प हो सके। लेकिन हाँ, एक चीज जरूर है कि 2024 में आप फेसबुक से काफी अच्छा पैसा निकाल सकते हैं। मेरे पास जितनी नॉलेज थी मैंने इस वीडियो में शेयर कर दी। आपके पास कोई तरीका है कमेंट में लिख देना, वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। मिलता हूं अगली वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।